Welcome to exam nerd. आज हमारा है Week 2 का दूसरा दिन, ठीक है। तो आज हम वोकैब सीखेंगे, एक वेब सीरीज़ आई थी mirzapur, उससे सीखेंगे, ठीक है, और बहुत ही अच्छी तरह से सीखेंगे आप। चलिए शुरुआत करते हैं अपने सबसे पहले वर्ड से, ठीक है। एक्सप्लिसिट। एक्सप्लिसिट का मतलब क्या होता है? एक्सप्लिसिट का मतलब होता है समझने में कोई चीज़ सरल हो, है ना। मतलब अगर हम दूसरी भाषा में कहें, मतलब दूसरे शब्दों में कहें तो सुव्यक्त, अच्छे से व्यक्त किया गया। अच्छा, अब देखो ये एग्जाम्पल्स देखिए आप, है ना। ये आप देखिए, मुन्ना, हम तुम्हें कितनी बार समझाए हैं कि एक्सप्लिसिटली कुछ भी मत बोला करो। कालीन भैया कह रहे हैं मुन्ना से, मुन्ना किसी को गाली दे आए होंगे, है ना। तो एक्सप्लिसिटली कुछ मत कहा करो, मतलब समझने में सरल, मतलब तुरंत बिल्कुल सरल सरल भाषा में मत कहा करो किसी से। जो भी बोलते हैं वो तुरंत ही बोल देते हैं जो उनके मन में आए। तो एक्सप्लिसिटली मत बोला करो। लेकिन मुन्ना भैया ठहरे अपने एकदम क्वेरलसम आदमी, तो वो तो ल्यूसिड ल्यूसिड गालियाँ और देते हैं लोगों को, है ना। तो अच्छा, अब हम एग्जाम्पल देखें इंग्लिश में, तो कालीन भैया गेव मुन्ना एक्सप्लिसिट इंस्ट्रक्शंस, मतलब सीधे सीधे समझने में सरल उन्होंने इंस्ट्रक्शंस दिए कि किसी को गाली मत देना बेटा, लेकिन मुन्ना भैया ल्यूसिड गालियाँ देते हैं। तो ये हमारा ऑप्शन है चौथा, ल्यूसिड। ल्यूसिड अपना हो गया करेक्ट आंसर, ठीक है। अब इन तीन वर्ड्स को और जान लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला वर्ड है हमारा इक्विवोकल। इक्विवोकल का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि अस्पष्ट। अस्पष्ट कैसे? अच्छा, पहले इस वर्ड को यहाँ लिख लें हम, ठीक है, इक्विवोकल, ठीक है। इक्वी का मतलब सम, समझ लो आप इक्वल, ठीक है, और वोकल मतलब बोलने में, ठीक है, वोकल बोलने में। तो बोलने में कोई चीज़ इक्वल है। हमने आपसे मांगा था, अच्छा एक सम, आपने मतलब रिसर्च करी है, ठीक है, और हमने आपसे मांगा था एक अच्छा रिजल्ट देना, मतलब स्पष्ट रिजल्ट कि क्या निकलता है। आपने इक्विवोकल मुझे रिजल्ट दिया, तो उसका मतलब क्या हुआ कि इक्वल हुआ, मतलब आप बोल रहे हो ये भी हो सकता है और ये भी हो सकता है। तो हम कह रहे हो, तो हमने कहा आपसे कि भैया आप इक्विवोकल रिजल्ट मत दो, मुझे एक्सप्लिसिट रिजल्ट दो कि क्या निकला है, ठीक है। तो इक्विवोकल मतलब बराबर कोई चीज़, मतलब ये भी सही है ये भी सही है, तो मतलब एकदम समझने में कठिन हो गया, अस्पष्ट हो गया, ठीक है। चलिए दूसरा वर्ड हमारा क्या है, अनइंटेलिजिबल। इसका मतलब होता है impossible to understand, impossible to understand, ये समझ लो, मतलब ये तो यार रीड नहीं कर सकते हम इसको, है ना, समझ ही नहीं सकते, अनइंटेलिजिबल, ठीक। चलिए अगला वर्ड हमारा क्या है, कंपैटिबल। कंपैटिबल का मतलब होता है, पहली बात तो अगर हम हिंदी में बता दें तो संगत, ठीक है, संगत या फिर अनुकूल, संगत या फिर अनुकूल, ठीक है। अच्छा, अब आपने एक वर्ड सुना होगा, जैसे अगर आपने कोई भी चीज़ इंस्टॉल करी हो, this app, this app is not compatible compatible for your device, for your device, ठीक है, आपकी डिवाइस के लिए ये जो है अनुकूल नहीं है ये वाला ऐप, है ना, ये बोलते हैं ना नॉट कंपैटिबल, ठीक है। तो अगर इसका अगर हम सिनोनिम देखें, वो सॉरी एंटोनिम देखें तो क्या हो जाएगा, इनकम्पैटिबल, इनकम्पैटिबल, असंगत है, ठीक, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं दूसरे वर्ड की। तो इंस्टिगेट, इंस्टिगेट का मतलब होता है भड़काना या फिर उकसाना, ठीक है। अच्छा, अब इसका पहले तो हम एक एग्जांपल देखते हैं हिंदी में, मतलब एकदम पिक्चर में। हम्म, तो ये है, ये एक लड़की ये है, ये है, तो ये इनका कलीग है, ठीक है। तो ये वाली क्या बोलती है, इसके कैबिन में मत जाना, इस लड़के की बात करें, इसके कैबिन में मत जाना क्योंकि ये नहाता नहीं है, गंदा है, बदबू आती है, देखो कैसे एक्सप्रेशन दे रही है। तो फिर ये बोलती है हाँ मैं तो कभी ना जाऊँ, है ना। तो अब ये बेचारा क्या बोल रहा है, इंस्टिगेट मत करो, मैं खुद ही जॉब छोड़ के जा रहा हूँ, है ना, मैं खुद ही जॉब छोड़ के जा रहा हूँ, लेकिन नहाऊँगा फिर भी नहीं, है ना। तो ये एकदम अपने अडिग हैं अपने फैसले से, लेकिन जॉब छोड़ देंगे, ठीक है। तो ये बोला इंस्टिगेट मत करो, भड़काओ मत उसे, ठीक है, मैं खुद ही जॉब छोड़ दूंगा, ठीक। अब हम एग्जाम्पल देख लें इंग्लिश में, they are accused for instigating violence in the country, मतलब उन पे आरोप लगा है कि भड़काना या फिर उकसाना, वॉयलेंस, वॉयलेंस आपने वो जो हिंसा भड़का दी इन द कंट्री, देश में हिंसा भड़काने के लिए उन्हें उन पे आरोप लगाया है, ठीक है। इंस्टिगेट का मतलब होता है भड़काना, ठीक। तो काइंडल मतलब, काइंडल का मतलब भी भड़काना होता है, ऑप्शन टू इज़ करेक्ट। अच्छा, काइंडल को हम रिलेट कर लेंगे कैंडल से, ठीक है। कैंडल में आग लगाते हैं ना, और अगर एक और बार देखें इनफ्लेम, इनफ्लेम, ठीक है, इनफ्लेम का मतलब होता है कि किसी चीज़ में आग लगाना, सुलगाना, है ना। तो काइंडल का मतलब सुलगाना, सुलगाना, ठीक है, काइंडल का मतलब सुलगाना। अच्छा, अब ये तीन वर्ड्स और देख लेते हैं, स्टैग्नेट, इम्बाइब और इंस्टिल, ठीक। तो हम इनको लिख लेते हैं यहाँ पे, यहाँ पे। आ, पहला वर्ड हमारा है स्टैग्नेट। स्टैग्नेट, स्टैग्नेट का मतलब होता है निष्क्रिय पड़ जाना, निष्क्रिय पड़ जाना, ठीक है, मतलब कोई भी चीज़ है बिल्कुल रुक गई है। स्टैग्नेट, स्टैग्नेटिंग इकोनॉमी हमारी, मतलब स्टैग्नेटिंग इकोनॉमी मतलब एकदम स्थिर पड़ जाना, ठीक है, निष्क्रिय पड़ जाना, ठीक है। इम्बाइब का मतलब क्या होता है? इम्बाइब का तो इतना इंटरेस्टिंग मीनिंग है कि पूछो मत, ठीक है। इम्बाइब का मतलब होता है कोई भी चीज़ को एब्जॉर्ब करना, आत्मसात करना, ठीक है, आत्मसात करना, आत्मसात करना। और दूसरा वर्ड होता है कि पीना, कोई चीज़ पीना, मतलब स्पेशली अगर हम बात करें अल्कोहल, ठीक है, दारू पीने के लिए हम इम्बाइब लगा सकते हैं। आप अगर आप बोलते हो कि ड्रिंक द वाइन, तो आप इम्बाइब लगा लीजिए, नो प्रॉब्लम, ठीक है। अच्छा, इंस्टिल का मतलब क्या होता है? इंस्टिल का मतलब, इंस्टिल, इंस्टिल का मतलब होता है किसी के मन में कोई बात बिठाना, ठीक है, किसी के मन में, किसी के मन में कुछ बैठाना। अच्छा, अब आपको ये थोड़ा सा समझ में नहीं आएगा कैसे, सुनो। स्टिल का हम ऐसे बता देते हैं, स्टिल इसको हम ना दो पार्ट में डिवाइड कर लें। देखो, स्टिल का मतलब क्या होता है, मतलब ठहरा, स्थिर, ठीक है, और इन का मतलब अंदर, मतलब मैं मान लीजिए, ठीक है, अंदर है ना, इनका मतलब अंदर ही तो होता है। कोई भी चीज़ किसी के मन में स्थिर कर देना कि हाँ ये चीज़ बैठ जाएगी उसके मन में, ठीक है, तो इंस्टिल, ठीक है। इम्बाइब का मतलब आत्मसात करना, स्टैग्नेट का मतलब निष्क्रिय पड़ जाना, और काइंडल का मतलब सुलगाना, ठीक है। चलिए अगले, अगले वर्ड, चलिए अगले वर्ड की तरफ बढ़ते हैं। एडजस्टमेंट। एडजस्टमेंट का मतलब होता है तालमेल या फिर समायोजन। तो इसको हम देखेंगे पहले पिक्चर से। ज़िंदगी में ये बबलू, ये कौन है, ये कौन है, अब हम इसे देखते हैं पिक्चर से। ये कौन है, गुड्डू पंडित। ये क्या बोलते हैं, ज़िंदगी हो तो ऐसी, एडजस्टमेंट में तो कोई भी गुजार लेता है, है ना। तो ये बोल रहे हैं कि एडजस्टमेंट में कोई भी ज़िंदगी गुजार लेता है, हमें एकदम लग्जरियस लाइफ चाहिए, ठीक है, लग्जरियस। तो ये इसका सिनोनिम नहीं है, लग्जरियस का मतलब आनंददायक। गुड्डू पंडित चाहते हैं कि उन्हें आनंददायक जीवन मिले, ठीक है, विदाउट मच एफर्ट, है ना, ज़्यादा एफर्ट नहीं डालने पड़े, आनंददायक उन्हें ज़िंदगी चाहिए, ठीक। तो हम इंग्लिश एग्जाम्पल देख लेते हैं। Make a few minor adjustment and the design will look perfect, है ना। थोड़ा सा एडजस्टमेंट उसमें कर दीजिए, थोड़े से, अ, मतलब एडजस्टमेंट कर दीजिए और डिज़ाइन एकदम परफेक्ट दिखेगी, ठीक है। तो एडजस्टमेंट का मतलब थोड़ा सा तालमेल बैठा लो उसमें, ठीक है, तो अच्छी दिखेगी डिज़ाइन, ठीक। चलिए, तो अब इन इसका जो करेक्ट आंसर है वो है बैलेंसिंग, ठीक। बैलेंसिंग मतलब संतुलन में, है ना, संतुलन। अच्छा, कोऑपरेटिंग का मतलब क्या होता है, कोऑपरेट करना। कोऑपरेट करना मतलब सहयोग करना, सहयोग करना, सहयोग करना, ठीक है, ये वर्ब है, ठीक। कंप्रोमाइजिंग का मतलब होता है, कंप्रोमाइज़ का मतलब होता है C O M P R O M I S E, compromise का मतलब होता है समझौता करना, समझौता करना, ठीक है। चलिए, और लग्जरियस का मतलब तो हमने बता ही दिया था, आनंददायक, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की ओर। अगला है क्वेरलसम। क्वेरलसम का मतलब होता है किसी व्यक्ति के बारे में हम बताएंगे उसकी क्वालिटी, क्या क्वालिटी है भैया, कि वो झगड़ालू है, कोई भी बात हो झगड़ा बड़ी जल्दी करता है, है ना। तो इसके लिए एक और वर्ड अगर हम बताएं तो वो है पीविस। कोई भी छोटी छोटी सी बातों पे ही झगड़ा कर लेगा, पीविस, ठीक है। हाँ, तो अब हम आगे बात कर लेते हैं उसकी, किसकी, हाँ, तो अब देख लेते हैं इसका हम पिक्चर से कैसे। यस, तो ये है मुन्ना भैया, हम्म, और इनके दोस्त का मैसेज आता है कंपाउंडर का, मुन्ना भैया आप क्वेरलसम होने के साथ साथ केयरिंग भी बहुत हो। क्वेरलसम मतलब झगड़ालू, ठीक है, झगड़ालू, ठीक है, आप झगड़ालू तो हो लेकिन उसके साथ साथ केयरिंग भी बहुत हो, ठीक है। अच्छा, आप देख लेते हैं एग्जाम्पल, कैसा एग्जाम्पल देखो, आप देख लेते हैं एग्जाम्पल कि व्हेन मुन्ना भैया इम्बाइब्स, अभी हमने बताया था मतलब दारू पीना है ना, व्हेन मुन्ना भैया इम्बाइब्स टू मच, बहुत ज़्यादा अगर वो दारू पी लेते हैं, ही बिकम्स क्वेरलसम, वो झगड़ालू हो जाते हैं एकदम, फिर तो झगड़ा करना उन्हें बहुत पसंद है, फिर तो झगड़ा ज़रूर करेंगे, ठीक है। अच्छा, तो इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा? इसका सिनोनिम हमारा हो जाएगा क्वेरुलस, ठीक है, ये हमारा सिनोनिम हो जाएगा इसका सी, ऑप्शन सी, मतलब तीसरा ऑप्शन, ठीक। अच्छा, तो ओपैक का मतलब क्या होता है? ओपैक का मतलब क्या होता है? मतलब अपारदर्शी, अपारदर्शी, ठीक है, जो हमें दिखाई ही ना दे, है ना। और ट्रांसपेरेंट का मतलब क्या होता है? जो आर पार बिल्कुल दिखाई दे, ठीक है। तीन तीन वर्ड होते हैं, सबसे पहला ओपैक, ठीक, दूसरा होता है ट्रांसपेरेंट, ट्रांसपेरेंट, और तीसरा वर्ड होता है ट्रांसलूसेंट, ट्रांसलूसेंट, ठीक है, तीन वर्ड होते हैं। तो इसका मतलब तो होता है कि अपारदर्शी, अपारदर्शी मतलब बिल्कुल नहीं देख सकते इसके आर पार, और ट्रांसपेरेंट ये पारदर्शी, ठीक है, देख सकते हैं। और ये होता है पारभासी, पारभासी मतलब देख तो सकते हैं लेकिन पूरी तरह से नहीं, है ना। तो जैसे कोई भी कागज़ है, जैसे मान लीजिए आप एक ब्लैंक पेपर पे, वाइट पेपर पे आप तेल फैला लीजिएगा, है ना, फिर उसके अगर हम उसके आर पार देखेंगे तो दिखेगा, लेकिन थोड़ा ट्रांसलूसेंट, मतलब पूरी तरह से नहीं दिखेगा, ठीक है, तो वो ट्रांसलूसेंट हो जाएगा। और अगर हम कोई शीशा देखते हैं, मतलब ट्रांसपेरेंट शीशे में, तो हम आर पार उसके देख सकते हैं, है ना, और ओपैक तो देख ही नहीं सकते, ठीक। चलिए, और क्वेरुलस का मतलब होता है झगड़ालू, ये क्वेरुलस क्वेरल से हम याद रखेंगे। अच्छा, प्रैग्मेटिक का मतलब क्या होता है? प्रैग्मेटिक का मतलब होता है व्यवहारी, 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 ठीक है, व्यवहारी मतलब प्रैक्टिकल इंसान, प्रैक्टिकल इंसान, ठीक है, जो प्रैक्टिकलिटी पे विश्वास रखता हो, सिद्धांतों पर नहीं। अच्छा, एक और मतलब, एक और वर्ड होता है हमारा डॉगमेटिक, डॉगमेटिक, इसका मतलब होता है सिद्धांतवादी, सिद्धांतवादी, वो प्रैक्टिकलिटी पे विश्वास नहीं करेगा, है ना। हठधर्मी मान लीजिए, हठधर्मी, हठधर्मी। अच्छा, एक और बात, मतलब मान लीजिए कि वो ऐसा है कोई भी उसे एविडेंस कोई चीज़ मिल जाए कि ये जो बिलीफ है इस चीज़ में हम विश्वास करते हैं ये सही है, ठीक, बेशक उसका कोई भी एविडेंस ना हो, तो उसको बोलेंगे डॉगमेटिक, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट वर्ड की ओर।
पेन्यूरी, पेन्यूरी का मतलब क्या होता है? बहुत गरीबी या फिर दरिद्रता, दरिद्रता, ठीक। हाँ, तो ये देखते हैं, ये है, तो ये है बबलू पंडित और ये है गुड्डू पंडित, ठीक है। अच्छा, तो ये क्या बोल रहे हैं, ये अपने छोटे भाई से क्या बोल रहे हैं, देखो बबलू, ऐसी पेन्यूरी में नहीं जीना है हमें, ठीक है, हमें पेन्यूरी में नहीं जीना, दरिद्रता में नहीं जीना है, एकदम लग्जरियस लाइफ। अभी हमने पहले बताया था, ये तो लग्जरियस लाइफ चाहते ही हैं, ठीक है। अच्छा, एक पॉवर्टी होता है, ये तो इसका करेक्ट मीनिंग है, ठीक, सिनोनिम करेक्ट ये है। अच्छा, पेन्यूरी का मतलब क्या होता है? बहुत गरीबी, और इसका मतलब होता है गरीबी ओनली, है ना, मतलब अगर ज़्यादा ही गरीबी है तो उसके लिए पेन्यूरी लगाएंगे हम, ठीक है। चलिए, तो हम एक एग्जाम्पल देखते हैं। इन दिस मॉडर्न वर्ल्ड, इस आधुनिक दुनिया में, who wants to live in penury, कौन जीना चाहेगा, मतलब कौन जीना चाहता है दरिद्रता में, और वास्तव में कोई नहीं चाहता, ठीक है। Everyone wants to live an opulent life, ठीक है। ऑपुलेंट का मतलब हमने बता दिया था, ठीक है, लग्जरियस लाइफ, है ना। चलिए, अब ये तीन वर्ड्स और देख लेते हैं। रीडेबिलिटी का मतलब पठनीयता। अब आप बोलोगे बड़ा शुद्ध है ये हिंदी, नो प्रॉब्लम, मतलब रीडेबल, कोई चीज़ अगर आ, मतलब पढ़ने के योग्य हो तो उसको रीडेबल बोलेंगे, ठीक है। अच्छा, इसके लिए एक और बात देखो, लेजिबल, ठीक है, पढ़ने योग्य। अगर जो पढ़ने योग्य नहीं है तो इलेजिबल, इलेजिबल, ठीक है। अपठनीय, अपठनीय मतलब पढ़ने लायक नहीं, और ये पढ़ने लायक, ठीक है। कंपेटिबिलिटी का हमने मतलब बताया था वहाँ पे अनुकूल, है ना, तो यहाँ पे क्या मतलब हो जाएगा, अनुकूलता, अनुकूलता, ठीक। अच्छा, मेजोरिटी का मतलब क्या होता है, बहुमत, है ना। अच्छा, बहुमत का एक और अल्पसंख्यक का मतलब क्या होता है, माइनॉरिटी, माइनॉरिटी, ठीक है। माइनर का मतलब छोटा होता है ना, तो बहुत कम, अल्पसंख्यक, अल्पसंख्यक, ठीक है। तो आज तक, आज के हमारे वर्ड्स यहीं तक थे। तो thank you very much for watching this video. और uh, आपको ये सेशन कैसा लगा हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। ये जो हमारे कुछ हैंडल्स हैं, social media handles, Facebook, Telegram, Instagram and YouTube पे Subscribe कर लीजिएगा। थैंक यू वेरी मच और पढ़ते रहिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। Thank you.